A very good morning to all of you students, आज हम grammar का second chapter पढ़ेंगे, जो है nouns, S-N-O-U-N-S, okay, तो start करते हैं, a noun is the name of person, place, animal or thing, मतलब noun का meaning क्या होता है, noun का meaning क्या होता है, कि किसी भी person, किसी भी इनसान का नाम, किसी भी place, मतलब किसी भी जगय का नाम, किसी भी animal का नाम, या फिर किसी भी cheese का नाम, okay, पर्सन जैसे राजू, रेखा, रुकसर, कनिश्का, तो यह सारे क्या हैं, लोगों के नाम है, place, place का नाम जैसे इंडिया, चाइना, दिल्ली, मुंबई, कुलकाता, राइपूर, शतिजगर, है ना, तो यह क्या है, places का नाम, animal के नेम, elephant, dog, horse, lion, यह क्या हो गए, animal's name, ठीक है, next देखो, things, things के नाम मतलब pen, copy, books, table, chair, comb, है ना, यह क्या हो गए, things के नाम, तो इनी के नामों को क्या बोलते हैं, हम nouns बोलते हैं, ठीक है, अब nouns कितने तरीके के होते हैं, दो तरीके, two types of nouns, ठीक है, noun can be classified in, वे, noun कितने तरीके के होते हैं, दो तरीके के, ठीक है, पहला होता है, proper noun, दूसरा होता है, common noun, proper noun मतलब, जिसने, पूरा properly उस जगे का नाम लिखा हो, ठीक है, जैसे, समीर, डेली, ताज महल, ठीक है, और common noun, sorry, common noun मतलब, जैसे कि, boy हो गया, common boy हो गया, boy में उसका कोई भी नाम हो सकता है, समीर, रहीम, राजा, यह ना, पार्क, पार्क, कोई भी पार्क हो सकता है, ठीक है, होस्पिटल, होस्पिटल बहुत सारे हो, होस्पिटल भी बहुत सारे नहीं है, यह ना, तो यह सारे common noun हो गए, और proper noun मतलब particular नाम बोला जाए, ठीक है, देखों, proper nouns क्या होते हैं, प्रॉपर noun always begins with capital letter, प्रॉपर noun किस से स्टार्ट होते हैं हमेशा, capital letter से स्टार्ट होते हैं, and are the specific name, जो किसी का specific नाम होता है, किसी का particular नाम होता है, जससे समीर हो गया, राजा हो गया है, ना, that we use to describe people's place of things, मतलब किसी भी जगे का accurate नाम बोला जाए, मतलब, suppose मैं अगर किसी का नाम बोलो boy, है ना, तो boy में बहुत साथ नाम आ जाते है, तो वो क्या हो गया, common हो गया, boy अगर बोले जाए, तो common हो गया, राजा बोलो, तो राजा क्या हो गया, a proper noun, चीके, on the other, on the other hand, common noun are everyday general names that we use for places, things and peoples, मतलब, जिन को हम, और उसके अलावा, common noun क्या होता है, जिन को हम, देली बोला जाता है, जिसकि boy, park, hospital, बैंक, कौन सा बैंक, बैंक में भी बहुत सारे बैंक आते हैं, Canada बैंक, SBA बैंक है ना, तो बैंक क्या हो गया, common हो गया, लेकिन अगर SBA बोला जाए, तो वो क्या हो गया, proper noun, चीके, here are few examples and comparison to help you understand the difference between common nouns and proper nouns, यहाँ पर कुछ examples दे हो हैं, जिनसे आप समा सकते हो, common noun और proper noun क्या होता है, okay, common noun, boy, girl, common nouns क्या होता है, boy हो गया, girl, boy में भी बहुत सारे नाम आते हैं, girls के भी बहुत सारे नाम आते हैं, है ना, month of the year, month of the year भी बहुत सारे होता है, mandate, sorry, January, February, March है ना, day, day of the week, किसी week का दिन, क यहाँ होगा mandate, use day, awareness, जिक कोई भी हो सकता है, ठीक है, city कोई भी हो सकती है, राइपूर हो सकता है, बिलास पूर हो सकता है, ना, कोई भी हो सकती है, जैसे बिलाई हो सकता है, ठीक है, hotel, hotel कोई भी हो सकता है, car, बहुत सारे cars होती है, swift होती है, मारोती होती है, है ना, nano होती ह और्डी होती है बुलायरों होती है बहुत सारी होती है अब देखों प्रॉपर नाउन प्रॉपर नाउन बुल जाए तो आकाश आकाश क्या है एक पर्टिकुलर बॉय का नाम है शुर्भी क्या है किसी लड़की का पर्टिकुलर नाम है जैन्वरी पर्टिकुलर जैन्वरी में ही बोला जाए या फिर पर्टिकुलर फैवरी में बोला जाए या फिर मार्च को बोला जाए क्या हो गया प्रापर नाउन फिर संडे भी प्रापर नाउन है दली भी प्रापर नाउन है मौरिय शेटन यह होटल का नाम है जैसे हम यहाँ पर आपूर का common hotel का नाम बोलते हैं suppose मालो की मन्जु मम्ता है ना मन्जु मम्ता एक particular hotel का नाम है तो वो क्या है? एक particular proper noun है BMW एक car का नाम है particular तो क्या हो गई? proper noun Hence common nouns name people, places and things Common noun names people, यहाँ पर लिखे है places, name and things और proper noun is the name of person, place and object Common noun क्या होता है? common noun सिर्फ place का नाम, people का नाम सिर्फ people कैसा है? boy है की girl है की woman है की मैंने वो होगा place कोई भी हो सकता है, thing कोई भी हो सकता है but proper noun is the name of person, place and object मतलब particular किसी चीज़ का नाम, place का नाम या फिर किसी चीज़ का या फिर person का नाम, नाम ठीक है? read the sentence, look at the underlined words, write C for common noun and P for proper noun as shown once has been done for you तो proper noun के लिए P लिखना है और common noun के लिए C लिखना है अर्जुन क्या है? proper noun and Arjun is a good boy, boy क्या हो गया? common noun then I ate two eggs eggs क्या हो गई? proper noun हो गया in breakfast, breakfast में लोग कुछ भी खा सकते है eggs खा सकते है, bread खा सकते है तो यह क्या हो गया? common noun a dog is my best friend dog क्या हो गया? particular dog को बोला जा रहा है elephant को भी बोला जा सकता था यहाँ पर सिर्फ dog को बोला जा रहा है इसलिए क्या है? proper noun and best friend best friend में लड़की भी हो सकते है लड़का भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है best friend so it's a common noun ठीक है? we will go to Mumbai this year मतलब हम Mumbai ही जाएंगे अगर आपे Delhi बोला जाता है इंडिया में कहीं पी भी जाएंगे बोला जाता है तो वो क्या होता है? प्रॉपर नाउन होता है लेकिन हापे पर्टिक्लर मुंबई को बोला जा रहा तो यह क्या है? एक प्रॉपर नाउन my aunt is very beautiful मेरी aunt बहुती ब्यूटिफुल है तो यह क्या होगा? एक प्रॉपर नाउन क्योंकि हापे आउन्ट भी बोल सकते थे लेकिन हापे aunt बोला गया है लेकिन यह प्रॉपर नाउन है यहाँ पर्स यहाँ पर नाउन सराउंडर्स हमारे आसपास नाउन्स कौन-कौन सो होता है mother, father, teacher, policeman, doctor यह क्या होगा? हमारे आसपास की नाउन्स होगा है और देखते हैं place we see are non-hounds मतलब places जगे के नाम में नाउन्स देखो road, post office, hospital, stadium, mountain means of transport we use are nouns मतलब means of transport जैसे हम travel करते हो उसको नाउन्स में कैसे दिखा जाता है aeroplane, bicycle, rickshaw, ship, bus ठीक है यह क्या है? आपके proper नाउन है fruits that we enjoy जो हम fruits खाते हो उसमें नाउन्स कैसे होगे? apple हो गया, pineapple हो गया orange, pear, banana अगर fruits बोला जाएगा तो वो common noun हो जाएगा लेकिन अगर apple बोला जाएगा और फिर pineapple या फिर orange बोला जाएगा तो वो proper noun हो जाएगा ठीक है? games अगर बोला जाएगा तो games कैसे होगे? आपका common noun लेकिन games में अगर hockey, cricket, ludo, chess प्रॉपर नाउन दोच एक है को एक बोल जाएगा तो हुआ अपका प्रॉपर नाउन तो आज के लिए इतने ही रखते है नेक्सक्रास में हम इसके आगे की एक्सिसाइज को देखेंगे तब तक के लिए टेकश अंधान थेंक यू